प्रिहयों नमस्तर वेप्याहा भाशा पाकाहा तृती यहा इत्यस्य अध्य चतुर्थाहा पाथाहा ये नाक्षर समामनायम अधिगम्य महेश्वरात कृस्नम व्याकरणं प्रोक्तं तस्माई पाणि नये नमहा वाक्यकारंवररुचें भाशकारंपतंजलिं पाननिं सूत्रकारंच प्रनतोस्मि मुनित्रयं भाशा पाकाहा तृती यहा इत्यस्मिन पुस्तके विद्यमानहा पंच दशाधिक दुविशततमहा पाथाहा दशहरा इत्यस्य शब्दस्य विशये किंचित प्रतिपादयती तत्र दशहरा इति शब्दहा अध्यतन काले सामान्य रूपेण विजया दशमी नोचेत नवरात्रोत्षवस्य अंतिमहा दिवसहा इत्यस्मिन अर्थे प्रयुजते परंतु सहा अर्थः प्राची नहा नास्ती इदानिंतन काले एव अस्मिन अर्थे अस्य शब्दस्य प्रयोगहा प्रारब्थः अतह व्युत्पत्ति रूपेण पश्या महा प्राची नहीं अस्य शब्दस्य प्रयोगहा कथम कुर्तहा इति पश्या मश्यत दशहरा इति शब्दहा गंगान अध्याहा जानव्याहा पर्याय रूपेण प्रयुजते दश विधानी पापानी हरती सा दश हरा जान्नवी गंगा इति आशय हा ब्रहम्म पुराणे अस्मिन विशय उक्तमस्ती एतानी दश पापानी हरत्वं मम जान्नवी दश पाप हरा यस्मात तस्मात दश हरा स्मृता अयम दशहरा इती शब्दहा गंगा याह एव अनुशंगेन दशहरा उच्छ वहा इत्यस्मिन अर्थे अपी प्रयुजते तत्र भविश्यत तुराने अयम निर्देशा लभ्यते जेश्ठ शुक्ल दशम्याम्तु खस्त योगेन जान्नवी हरते दशपापानी तस्मात दशहरा इती उच्छते जेश्ठ मासस्य प्रतिपदा तिथिही उभयता प्रयोगा अभवती तस्मात दिनात आरभ्य जेश्ठ मासस्य नवमी तिथिही इती परियंताहा ये नवदिवसाहा एतेशाम एव दशहरा उच्छवः नोचे दशहरा पर्व इती नामना निर्देशहा भवती अतहा पंचांगे जेश्ठ शुक्लप प्रतिपदा इत्यत्र दशहरा आरंभः इती अपी कुत्रचित उप्तम दृष्चते जेश्ठ मासे गंगा नदी अत्र भुवी अवतीरणा अतहा जेश्ठ मासे गंगा स्नानम क्रियते तत पर्व सह उच्छवह दशहरा उच्छवह इती अस्य शब्दस्य प्राची नईही दत्तहा मिर्देश्टहा अर्था हास्ते तत्र ब्राहम्म पुराने एतानी दश पापानी हरट्वम मम जांधवी इती उप्तमस्ती कीद्रिशानी दश्य पापानी तस्मिन विशय पिकिन्चित पश्चामहा तत्र सुमृतव अदत्तानाम उपादानम हिम्साचैव विधानतह परदारोप सेवाच कायिकं त्रिविधं स्मृतम अनेन प्रकारेन त्रिविधं कायिकं पापम शरीरेन भवितुमरहती ताद्रुषं त्रिविधं पापम निर्दिष्टमस्ती अदत्तानाम उपादानम यत्किमपी नदत्तमस्ती तस्य चाूरकर्म Stealing something which is not given to you. हिम्साचैव अविधानतह Some kind of हिम्सा is allowed by the शास्त्र, some kind of हिम्सा is not allowed by the शास्त्र, अविधानतह यत्किमपी शास्त्र रूपेण नानुमन्यते ताद्रिशी हिम्सा तथाच परदार उपसेवा, परदारानाम उपसेवा, अदल्ट्री एते त्रयह विशयाह, काईक पापरूपेण परिगण्यन्दे अतहा काईकं त्रिविधं स्मृतं, इती तत्र निर्देशह अस्ति तदनंदरं विद्यमानह श्लोकह, पारुश्यं अंधृतंचैव पैशुन्यंचापि सर्वशह, असंबधप्रलापष्च वांमयं स्यात्चतुर विधं तत्र चतुर विधं पापं, वाचाक्रियमानं, वाण्याजायमानं, अतहा वांमयं पापं इती तत्र निरदेशहा वरतते पारुष्यम hurtful or abusive language अनृतम telling lies पैशुन्यम backbiting or speaking bad behind somebody's back and असंबध्ध प्रलापह talking completely irrelevant or out of context just because you don't want to keep quiet एताद्रुषं चतुर्विधं वांगमयं पापं अस्तीति निर्दिष्टमस्ती तदन अंतरं अग्रे परद्रव्येशु अभिध्यानं मनसा अनिष्टचिंतनं वितत्था भिनिवेशच्य मानसं त्रिविधं स्मृतं त्रिविधं पापं मनसा जायमानं you don't perform any action, just think परद्रव्येशु अभिध्यानं you think about how somebody is much richer than you and you would want their money परद्रव्येशु अभिध्यानं मनसा अनिष्टचिंतनं think bad about somebody else वितत्था अभिनिवेशः believe in false things and assume they are true एताद्रशं त्रिविधं मानसं पापं अस्ति अनेन प्रकारेण त्रिविधं कायिक पापं शतुर्विधं वाचिक पापं तथाच त्रिविधं मानसं पापं इति दशविधं पापं या हरती सा दशखरा नोचेद जन्धवी नोचेद गंगा इति संपूर्ण रूपेण दशखरा इति शब्दस्य कोशेशु व्युत्पत्तिही वर्णनं अर्थः चदत्तः द्रिशबे नवरात्रोच्छवः नोचेद नवरात्रोच्छवस्य अंतिमह दिवसह अस्मिन अर्थे अध्यतनी काले यहा दशहरा इति शब्दहा प्रयुज्यते ताद्रिशहा प्रयोगहा प्राचीनहा नास्ती परंतु कथंचे ताद्रिशहा प्रयोगहा अध्य संजातहा दुर्ग धुछेवस्य देवी दुर्गा, नुचे दश दिनात्मकह उच्छवअ थांव पपाणां हरनम्भवती, इति केंची थत्र socialist पत्र अनेन प्रकारेण अस्मिन पाठे प्रामुखेण दशहरा इति शब्दस्य विशये कथम्तस्य अर्थाह व्युत्पत्ति हिचास्ती इति सर्वं उक्तमस्ती। तदन अंतरम अस्मिन नेव पाठे नवरात्रो छवहा इति तत्र विशयाह किन्चि आगतह अतह अस्मिन संदर्भे नवरात्रो छवस्य विशये व्याक्रण विशिष्टम् किन्चि दुपतमस्ती। तत्र अयम प्रश्नहा प्राएन सर्वेशां छट्रणाम मनसी वर्तते नवरात्रम इति वक्तव्यम उतन अवरात्री हि इति वक्तव्यम। I have answered this question more than 20 times in recent years. So, बहुवारम अयमेव प्रश्नहा, many students say that my teacher told one way or my teacher told other way. So, let's actually understand what is the real answer over here. You should not use the words नवरात्रिही और नवरात्री, नवरात्रा, नवरात्रह, नवरात्राणी और any other further combination असाधु अस्ती नवरात्रम इति वक्तव्यम। तत्र अस्य शब्द से सिध्धिही कथम भवती इति चेत् नवानाम रात्रीणाम समाहारहा इति व्युत्पत्या, इति वृत्या, संख्या पूर्वो द्विगुहू, इति अत्रद्विगु समासहा भवती, समाहार द्विगुहू, संख्या वाचकहा शब्दहा पूर्वं विध्यते, तद्धितार्थोत्तर पद समाहारेच, इत्यस्मात सूत्रात समाहार इति अनुवर्तते, समाहार द्विगुहू, समासहा सिध्यती, अत्र प्रक्रियायाम, अहस्सर्वैक देश संख्यात पुन्याच रात्रेहे, इति सूत्रेन, अच्च इति कश्चन प्रत्ययहा विध्यते, यदि अयम अच्च प्रत्ययहा अत्र नभवेत, तरही नवरात्री इति सम्यक्स्यात, परंतु अयम अच्च प्रत्ययहा अवश् अच्छम अत्रक्रियते, this is not optional, अच्छ प्रत्य यहा क्रियते चे, अग्रे काचित प्रक्रियाभवती तननंतरम नवरात्र इति अकारांत शब्दहा सिथ्यती, so first of all नवरात्री is not correct, नवरात्र has to be used, अच्छ is not optional, it will always come in the प्रक्रियाव, अनेन प्रकारेण सिथ्धहा नवरात्र इति शब्दहा केवलं एक वच्छनी एव प्रयुच्यते, तत्र द्विगुहु एक वच्छनम इति सूत्रमस्ती, द्विगु समा सांत शब्दहा एक वच्छने एव प्रयुच्यते इति तत्र सामान्यनियमा, अतहा द्विगुर एक वच्छनम इति सूत्रेण अयम शब्दहा केवलं एक वच्छने, तत्र एकम वार्तिकम विध्यते संख्या पूर्वं रात्रम क्लीवं, यस्य शब्दस्य अंते रात्र इतियस्ती, यस्य शब्दस्य आदव संख्या वाच्छकम पदम विध्यते, यथा नव रात्र एताद्रशेशु स्थलेशु नपुम सकलिंगम एव प्रयोक्तव्यम, अतहा अत्र नपुम सकलिंगे तथाच एक वच्छने प्रयोगहा भवती, नमानाम रात्रीनाम समाहारहा नव रात्रम इत्येव वक्तव्यम, अनेन प्रकारेण अस्मिन पाठे आदव दशहरा इति शब्दस्य विषये तदनन्तरम्च नवरात्रम इति शब्दस्य विषये विस्तरेण विवेचनम कुरुतमस्ती, अत्रैव भवताम उस्तके विद्यमानहा पंच दशाधिक द्विशततमहा पाठः समाप्तहा. भाषा पाकहा तृतियह इत्यस्मिन पुस्तके विद्यमानहा शोडशाधिक द्विशततमहा पाठः समाप्तहा पर्याय वाचक शब्दानाम अर्थेशु विद्यमानं सूक्ष्म भेदं विव्रुनोती. तत्र अस्माभिही बहवः पर्याय वाचकाहा शब्दाहा ध्यायंते जलम इतियस्ती, नीरम इतियस्ती, पयहा इतियस्ती, क्षीरम इतियस्ती, दुगधम इतियस्ती, कुम्भाहा इतियस्ती, घटहा इतियस्ती. अमर कोशेतु संपूर्णाा आवली एव प्रत्य कस्मिल श्लोके परियायवाचक शब्दानाम दत्त अस्तृ एते सर्वे परियाय वाचक शब्दाहा एते शु एकस्मिन समय वाक्य एकह एव शब्दाहा प्रयोक्तव्यहा इति सामान्यहा व्यवाहारहा सर्वैहिय पिद्यायते यथा घटम आनय इति वदामहा कुम्भम आनय इति वदामहा परंतु घटम कुम्भम च आनय नोचेद घटम कुम्भम आनय एता त्रिशाहा प्रयोगाहा भाशायाम नभवन्ति अतह परियायवाचक शब्देशु एकह एव शब्दहा यकोपी भवत्धी इश्टे सह प्रयोगत व्यहा कितिाशयहाँ परंतु यदि कुत्रचित एता द्रिशाहा गटम कुम्भम आनय एता द्रिशाहा प्रयोगाहा शिश्टैही कुतह द्रिश्टे तरही तत्र घटहा अस्मिन संदर्भे चारुदेव शास्त्री भीहि विरचितं पुस्तकं वाग्व्यवाहारा दर्शहा इत्यस्मिन पुस्तके पर्याय वचन विवेकहा इति पुर्थक प्रकरणं विद्यते तस्मिन प्रकरणे विस्तरेण चिंतनं कृतं मस्ति तत्र कुम्भस्य तथा घटस्य एव उदाहरणं स्वीकृत्य तत्र आचार्य ही प्रतिपाध्यते कुम्भ घटयो हो अपी नप्रायेन सुग्रहा विशेशहा कुम्भ घटयो हो विशेशहा the specific difference between a कुम्भ and the घट नप्रायेन सुग्रहा is not very easy to understand everywhere you see the words used in the same meaning as a synonyms for each other तदपि सम्यकस्ति परंतु कुत्रचि तयोर मध्य सुक्ष्महा भेदाह विद्यते ताद्रशस्य भेदस्य ध्यानं सरल रूपेण नसंभवती परंतु अस्ति अस्ति सहा इति दिदर्शय शामहा वयम अत्रद्यापैतु मिच्छामहा कश्चन भेदाह अस्ति कतम ज्णयते तत्र चर कस्य सूत्रस्थाने एका पंक्ती विद्यते यत्र तस्याम पंक्तव चर केण भिन्नानाम पात्रानाम व्यसल्स परिगणनाम क्रुतमस्ति दर्वी अस्ति, अन्यत्किमपी अस्ति, चमसहास्ति, अन्यत्किमपी बहुनाम, शब्दानाम, तादृशानाम, तत्र तेन परिगणनम कृतमस्ति, तत्र कुम्भः इति शब्दहा, घटहा इति चशब्दहा, तेन पार्थक्क्येन पृथक्ग्रूपेन पाठ्यते, अतहा चरके सूत्रस्थाने इदानीन तावत संभारान विविधानपि समासे न उपदेक्षामः This is a line from the Charaka's book इति उपक्रम्य तान स्थान अरथान परिगनयन कुंभ घटव साह चर्येड पथपी आचार्या He uses the word कुंभ and he uses the word घटव along with other names of the vessels इदानिन कुम्भः तथा घटः इती परियायवाचकव शब्द उस्ताः चेत एकस्यव निर्देशा की मर्थम नक्रतः उभयोहो निर्देशा की मर्थम इती प्रुष्टे सती तत्र तीका कारहा चक्रपानिही कथम स्पष्टी करोती कुम्भः दुडः वयवाच्ट इताद्रिशह सूक्ष्मह भेदहास्ती कोशेश अयम भेदाहा नदृष्चते सामान्य रूपेण वया करणेही अस्य भेदस्य प्रयोगहापी तेशाम वाक्ये नक्रियते कैश्चन कुम्भाहा यथा प्रयुजते तथाइव घटाहायम शब्दहापी प्रयुजते परंतु सुक्ष्महा भेदाहा तत्र वर्तते इति अत्र ध्यापित मस्ती अनीनईव प्रकारेण अत्र पर्याय वचन विवेकहा इत्यस्मिन प्रकरणे मोदहा तथा हर्षहा समाना अर्थकव शब्दव परंतु तयोर मध्ये भेदाहास्ती हेमम तथा सुवर्णम, विलापहा तथा परिदेवनम, तर्जनम तथा भर्थनम, विपिनम, काननम, गहनम, वनम, अरण्यम, एताद्रिशानम, समानार्थकशब्दानम, विषये अपी, सूक्ष्मभेदस्यप्रतिपादनम कुर्दमस्ती So, very beautiful topic for those who are interested in these kind of things. You should definitely look up the original work and read more about it. एतत सर्वं उक्तवा तत्र अन्ते समानार्थकेशब्देशु भेदहा विद्यते इती निश्करशहा तत्र चारुदेवशास्त्रिभीही समस्थापितहा वर्थते. सहात्र किन्वदती अया मत्र निश्करशहा ये खलू अभिधान कोशेशु समानार्थकाहा इती परिपाथिताहा शब्दाहा ते न अत्यंताय समानार्थकाहा भवितु मर्खंती. not hundred percent identical. भिद्यते हितेशाम अर्थहा कया अपिकलया. कला is a minor amount. There will be a difference of a minor amount in the meanings of these words. यता इक्षु क्षीर गुडादीना माधुर्यं सांतरं सदपी नतता विभाव्यते. इक्षु क्षीर तथा गुड इत्ये तेशाम विद्यमाने माधुर्ये भेदाहा अस्ती. परंतु सामान्य रुपेण सहा भेदाह असमाभिही नज्यातुम् शक्यते. अति सुक्ष्महा भेदाहा अस्ती. कानि उदाहरणानी दर्थानी संती इक्षु क्षीर गुड एतेशाम माधुर्ये सांतरं सदपी नतता विभाव्यते नवावाचा प्रणिगध्यते भेदस्य अति सुक्ष्म्यात। The difference is very small and very minute. तथा समानार्थकानाम अपी शब्दानाम इतियाषयह समानार्थकानाम अपी अवांतरह विशेषह भवती नचलक्षते. It's not very easy to find out the difference but it exists. सुक्ष्म्याद नलक्षते तलक्षणे प्रकृतह यत्नहा Whatever examples have been discussed is basically an effort in that direction. So, तलक्षणे अत्र एताग्रशह यत्नहा कृतह अस्ती. अत्रईव शब्दानाम या आवली मया उक्ता तत्र कोपहा, क्रोधहा, अमर्शहा, रोशहा इति चतुरनाम पदानाम विशये अपी पृथक पृथक भेददर्शनम अग्रे अस्मिन्येव कुस्तके कृतमस्ती अस्माकम भाशापाक कुस्तकस्य लेखे अपी तस्य विवरणम विद्यते तत्र कोपहा थथा क्रोधहा इति द्वव शब्दव प्रारंभे पश्यामहा कोपहा, क्रोधहा, कोशस्यमतेनतु समानार्थकव एव All these words will have identical meaning as far as the कोशा is concerned अता हां अमर कोशे की मुच्छते कोप, क्रोध, अमर्ष, रोष, प्रतिघा, रुट रुष इति प्रातिपधिकम रुट तथाच क्रुध एते सर्वेप शब्दाहा समानार्थकवा तत्र कोप थथा क्रोध इति शब्दयोहो अवयव रूपेण, मूलरूपेण विद्यमानाहा धातु हूँ कहा इती चे कुपक क्रोधे इति धातुحتू, कुरुधक्रोधे इति धातु हूँ अत् DANIEL तत्र धातोहो अर्थाहाति समानाहा स्ति तथा पी यथा स्माभी पूर्वंद्रुष्टं सूक्ष्मरूपेण अर्थे भेदहा वर्थदे कीद्रिशह भेदहा कोपः इती क्रोधस्य प्रारंभिकावस्था इती उच्चते आदव कोपः तदनंतरं क्रोधाहा इती अत्र आशयहस्ती बालमनो रमायाम नोचेत रामायनस्य कस्याश्चित व्यक्यायाम अयम वविशयह उक्तह वर्तते गाते च्छा समन्यत श्चित वरत्य विशेशह कोपः When the anger starts building specific state of mind that is called कोप and when it is elevated and it comes out प्रूध कोपः एवहि क्रोधः So basically the stages of anger कोप is the earlier stage क्रोधः is the bigger later occurring stage कोपस्यईव अधिकावस्था क्रोधः इती उच्चते अस्मिन संदर्भे वाक्य वहारा दर्शे पर्याय वच्चन विवेका अनुपपन्नम तत्चिंत्यम प्रायेन सम्यक नास्ती कि मर्थमनास्ती पाणिनिना एव प्रथमाध्याय से चतुर्थे पादे एकस्मिनेवसूत्रे कुरुध तथा कोप इती द्वव शब्दव प्रुथक ग्रुपेन प्रयुक्तव स्था यथा चरकेन, कुम्भ तथा घट इत्येत योहो प्रुथक ग्रुपेन प्रयोगह क्रुथास्ती पथैव पाणिनिना प्रथमाध्यस चतुर्थे पादे इदम सूत्रम स्थापितम वर्तते कुरुथक द्रुथेर शासु यार्थानाम यम प्रतिक कोपः अत्र कुरुध इति शब्दहा, कोपहा इति शब्दहा, पुरुथग्रूपेण पाणिनिना स्थापितहा वर्तते, अत्रहा अवश्यम एतयोहो अर्थयोहो मध्ये सुक्ष्महा भेदहा स्यादेव इति तत्र आचार्येही स्पष्टी कुरुथमस्ती अस्यसूत्रस्य भाष्ये अपी भष्यकारह एतम एव विशयम विस्तरेण अग्रेवदती नानार्था एते कुपवद एशाम सामान्यम So, कोप, the basic concept is common across कोप, कुरुध, अमर्श, रोश, and so on. They are not distinct, like completely distinct words. तत्र कुपवत एशाम सामान्यम अस्तियव नही अकुपितहा कृध्यती यस्य कोपहा नास्ती तस्य क्रोधाहा अपी नास्ती अधा तत्र किंचित सामान्यत्वं तु अवश्यम वर्तते परंतु तत्र कष्ण विशेशहा अपी अस्ती तम्च विशेशं इत्थम उन्नयती स्पष्टी करोती कैय टहा, कैय टहा अस्तीव विशेशस्य विशये प्रदीपे अग्रे विव्रुणोती, ननु कोपहा कुरोधह एव इति भेदा भावात कथम पवर्वा परियं, यदि कोपहा कुरोधहा समानह एव स्यात, तरही अस्मीन सूत्रे आदव कुर्ध इति शब्दहा, तदनंत्रम कोप इति शब्दहा, इति कि मर्थम कृथम पानि मीना, अत्हा प्रथमाम अनुद्भूताम कोपावस्थाम, when the anger is still building and it has not come out, that is कोप, द्वितियाम च उद्भूताम, when the anger comes out, how does it come out, you start using foul language, your body language changes, you probably hit, you probably throw something, so उद्भूताम, विकृतवाक, कायव्यापार, the body language and the speech both start showing up that particular feeling, विकृतवाक, कायव्यापार, अनुमियमाना, it can be easily identified from these two aspects, कायव्यापार, अनुमियमाना, अशृत्य, एतग, उक्तम, इति अदोशह, एतच्य, प्रतिकूलेश, तैक्षनियस्य, प्रकर्षह, Same thing has been told again and again, तैक्षनियस्य प्रकर्षह, तैक्षनिय, disinterest, distaste, dislike, तैस्य प्रकर्षह, क्रोधाह, इति उच्यते, इति अभियुक्त्यो, प्या, बलवत्समर्थ्यते, क्रोधो, विक्षिप्त, चित्तता, इति शांति पर्वणी, नील, कंठ, भणिती ही, इति अप्र अत्र, अनुगुणा, भिन्नाईही, पंडिताईही, अस्मिन विशये, अयमेव, भेदाह, प्रुथक्-प्रुथक्रुपेन, परिगणिताह, अस्ति, एतत्सर्वं कोपहा तथा क्रोधहा इत्यस्य विशये, तदन अंतरं विध्यमानू द्वव शब्दव, अमर्ष तथा रोश, एतव अपिसमानार्थकव, परंतु तत्रापी, सुक्षमहाभे दहा अवश्यम अस्ति, तत्रेव परियायव चन विवेकहा इत्यत्र अग्रे आचारिहा प्रतिपादयती, अमर्ष रोशव अपि विविच्छे ते अर्थतह विचक्षणें ही, विचक्षण हा इत्युपते पंडितहा विद्वान एता द्रिशाह ये पंडितहा, तय ही, अमर्ष इत्यस्मिन अमर्ष रोषव अपे विविच्चे ते अर्थ तहा विचक्षनाई ही मालती माधवे भवभूती ना विरचितम इदम नाठकम अस्मिन नाठके अमर्ष रोषव इति द्वन्व निर्देश हा समुपल अभ्यते So again, a scholar has used these two words simultaneously, which means there will be a difference. तत्रती काकारह जगद्धरह इत्वम विशेशम इत्वम विशेशम निर्वक्ती स्पष्टी करोती अमर्ष रोषव अक्षमा क्रोधव यद्वा स्थिरक्रोधता तात्कालिककोपव तत्रता क्रोध अमर्ष जब स्थिरक्रोधता I have talked about this in भाषापाकर 2 also. I give this example. Somebody breaking your pencil versus somebody hitting and destroying your car. There will be a difference in the level of anger. So, अमर्षः इत्यत्र स्थिरक्रोधतास्ति. On the other hand, रोष इत्यत्र तात्कालिकह कोपास्ति. So, it is कोप, it has not even come out. But still it is only तात्कालिक. So, you get angry and then you forget or you come to the normal level. So, स्थिरक्रोधतास्ति तत्र अमर्ष इतिशब्दाह प्रेज़ते. So, some scholars say, क्रोधाहा कृतापराधेशु स्थिरहा अमर्शत्वं अश्नुते अपराधा कृताहा महान अपराधा अस्ती अतहा यह क्रोधाहा तत्र उपस्थापितहा आगतहा सहा बहुकालम्यावत्त ताद्रशाह एवभवती कृतापराधेशु स्थिरहा क्रोधाहा अमर्शत्वं अश्नुते रोशहा तु तत्कालितहा कोपहा इदम पंडितही उप्तम् वाक्यम् निरवद्यम् दोश रहितम् भाती एताद्रशह भेदहा पंडितही यहा क्रियते सहा उचितहा एव हितोपदेशे अपी अस्मिनेव अर्थे काचित पंग्तिही विद्यते क्षणे रुष्टहा क्षणे तुष्टहा रुष्टस तुष्टहा क्षणे क्षणे एकस्मिन क्षणे रुष्टहा अन्यस्मिन क्षणे तुष्टहा हपी कथम रोशहा इति पत्य तात्कालिक को पहा अथा एकस्विनक्षणे सा रुष्टहास्ती अपरस्विनक्षणे सा तुष्टहास्ती इति आशयहा अथा हितो पदेशस्थे पद्ये वाक्यार्थे विम्रुष्यमाने रोशहा तात्कालिका को पहा पत्वती इति नदुष्कर प्रूशकरम उन्नेतुम, is not hard to justify, उन्नेतुम means to support, to justify iti नदुशकरम उन्नेतुम, एतत्सर्वमुक्त्वा तदनुंतर मुच्चते, रोशक्रोधु विवन्चद्भिहि, so technically these three lines appear much earlier, but in this context let's take them before, let's take them after the description. रोशक्रोधव विवन्चद्धिह अस्माभिह किंचे दुक्तम तत्र अज्वलाकारस्य खरदत्तमिष्रस्य वच्छा उपकारकम आदेयम So, same thing has been explained in a different way. If you have a really good friend, you won't be angry on the friend for a long time. So, that's a momentary anger. Omya Matra, maybe you are unhappy for a moment and then you carry on. So, while Omya Matra कार्य करहा, अनेन प्रकारेण अत्र अमर्शहा तथा रोशहा एवमेव कोपहा तथा क्रोधहा इत्यतयोहो विष्रये विवरणं कृतमस्ति. तत्र अग्रे अस्याम आवल्याम रुट इती शब्दहा तत्र प्रातिपदिकम तु रुषः इती शकारांतमस्ति. कृध इती शब्दहा तत्रापी कृध इती धकारांतम् प्रातिपदिकमस्ति. एतव द्वव शब्दव खलंतव परंतु एताभ्याम शब्दाभ्याम ताप प्रत्य यहा अपिभवती. ये न रुष इत्यस्मात रुषा, कृध इत्यस्मात कृधा इती आतारांत स्त्रीलिंग शब्दव अपिसिध्य तहा इती भागुरिणा भागुरीजव वया करणा चो भागुरिणा अत्र निर्दिष्टमस्ति. अस्मिन नेवस अंदर भे कृधा इत्यस्मात प्राप्तः शब्दः रुषा इती रुष इत्यस्मात प्राप्तः शब्दः एत योहो शब्दारण में निर्देशा अस्ती इती अमर कोशे से सुधा व्याख्याने उच्चते. अनेन प्रकारेण अत्र अस्मिन लेखे समान अर्थकानाम शब्दानाम विशये सुक्ष्मह अर्थबेधा विद्यते इती घटकुम्भयोह उदाहरणेन स्पष्टी कृत्य तदन अंतरं क्रोधः पोपः अमर्षः रोशः रुशा कृधः इती शब्दानाम विशये वरणनं कृतं मस्ती अत्रैव भवताम पुस्तके विद्यमानाह शोडशाधिक दिविशततमह पाठः समाप्तः भाषा पाकह तृती यह इत्यस्मिन पुस्तके विद्यमानह सक्त दशाधिक दिविशततमह पाठः सौदामनी तथाच सौदामिनी इत्यता अभ्याम कहा शब्दह साधुतरह इत्यस्मिन विशये किंचिद विवरणोती तत्र मूलरूपेण कहा अर्था हा तरही लाइटिनिंग विद्युत तडित इत्यस्मिन अर्थे सौदामनी मकारोत्तरह अकारह अस्ति सौदामनी इति शब्दह अमरकोशे वर्तते तडित सौदामनी विद्युत चंचला चपला अपी एता द्रिशह तत्र निर्देशह अस्ति कथम सिध्यती अयं शब्दह अस्य विद्पति द्वयम अत्रैव सुधावयक्याने दत्तम दृष्यते सौदामन इति शब्दह अयरावतह इंद्रस्य हस्ती आयरावतह तथाचपर्वतह इत्यतयोह अर्थे प्रयुजते सुदामा इती शब्दहा ऐरावत इत्यस्य परियाया अग्रे सुदामा इती शब्दहा पर्वता इत्यस्य परियाया अभयता उक्तमस्ति सहा कस्मिन दिशी वर्तते सु ऐरावत is in the sky, assuming Swarga is there, and the पर्वता points to the sky So, सहा इत्युक्ते ऐरावतहा नोचे पर्वतहा इत्युक्ते सुदामा यस्याम दिशिवर्तते The word is in this three-linger. यस्याम दिशिवर्तते तस्याम एव दिशी या विद्यते सा सुदामनी So, तत्र तेन एक दिक इती तधिता प्रकरणी सुद्रमस्ति So, in तधिता प्रकरणम, if you know the direction of one entity and if you know that other entity points in the same direction then that particular other entity can be represented by using a certain प्रत्यय on the first entity So, सुदामना एक दिक Something that is in the direction of सुदामा तस्या निर्देशार्थम तेन एक दिक इत्यस्मिन अर्थे अन इती प्रत्ययकृते स्त्रीलिंग से निर्देशार्थमीत इती प्रत्ययकृते सुदामनी So, सुदामन प्लस अन आदिवृद्धी भवती सुदामनी इती शब्दासिन्जती तत्र अलोपो नहा इती अकारस्य लोपे प्राक्ते अन इती सूत्रेन प्रक्वती भवाभवती तादिर्शा लोपहा न भवती इती अप्यत्र कष्चन प्रक्रिया विशेशा दत्तास्ती अनेन प्रकारेन सुदामना एकदिक अनेन प्रकारेन सुदामना एकदिक अनेन प्रकारेन सुदामना एकदिक अनेन प्रकारेन सुदामन इती सुदामन इत्यसे शब्दस्य अर्थः वारिधर्ः वारिधर्थी The one that holds water, essentially meghaha, ityasmin arthe sudaman iti shabdaha prayujyate, ataha tatra vidyate, tatra jataha, lightning is born in the clouds or it starts, it resides in the clouds. तत्र विद्यते तत्र जाताहा इत्यस्विन अर्थे अपी आन प्रत्ययहा तदन अंत्र मीप इति प्रत्ययहा क्रियते चित सौधामनी इति शब्दाह सिथ्यती अनेन प्रकारेण सौधा मनी इती शब्दहा कथम साधुत्वम प्राप्नोती इती अत्र निर्दिष्टमस्ती तत्र अमरकोशस्याईव केशुचन सम्सकरनेशू अमरकोशस्याईव केशुचन सम्सकरनेशू तत्र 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 ताद्रिशह अपपाठह अस्ति सौदा मिनि इति अशुद्धह शब्दह इति अत्रईव सुधा व्याख्याने निर्दिष्टमस्ति So, in the सुधा व्याख्यान, he is very clear. There is no doubt left. सौदा मनि इत्ये वसाधु, सौदा मिनि इति असाधु इति उक्ते बहुत्र वया करने ही, पंडिताई ही, कवी भी ही अपी, सौदा मिनि इति पाठहा कथंचित स्वीकृतह अस्ति So, as I mentioned, some manuscripts had सौदा मिनि, it got propagated. So, those people who learned from those books, that tradition, started using सौदा मिनि सौदा मिनि इति शौदा मिनि इति शौदा मिनि इति शौदा मिनि इति कृतह अस्ति So, the copy that Tattva Bodhini Kara had also had सौदा मिनि शौदा कल्पद्रुमे अपी सौदा मिनि इति शौदा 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 मिनि इति इ अत्रकुत्रापि नदियते so all these people will use the word सौधामिनी but they will not give any particular व्युत्पत्ति not even पुरुषोधरादीनी अथोपधिस्टम that पुरुषोधरादीनी is always a backdoor you can use it to justify whatever you want पर अंतु ताद्र्शमापि अत्रनकृतमस्ति अत्रहा व्युत्पत्ति कथनस्य अलाभात सौधामि इति शब्दस्य प्रयोगहा नक्रियते चेदेववरम इति तत्र भाशापाक पुस्तके guidance दत्रहस्ति तत्स्थाने सौधामिनी इत्येव प्रयोगहा करणियहा इति तत्र आचार्यहा प्रतिपादयती अत्रैव भवताम पुस्तके विद्यमानहा सप्तदशाधिक दिविशततमहा पाथः समाप्तः भशापाकह तृतियह इत्यस्मिन पुस्तके विद्यमानहा अश्ताधशाधिक दिविशततमहा पाथः कई केई कई केई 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 केखई केखई इति चतुरनाम शब्दानाम व्युत्पत्तेहे विशये विस्तरेन प्रतिपादनं करोती इति शब्दाह बहुत्र साहित्ये गृष्टते रामायने अस्ती रगु अम्शे अस्ती अत्र संबोधनस्ये कवच्व नमस्ती अतह कैकेई इति निर्दिशते परन्तु शब्दाहातु कैकेई इति अस्ती अस्य शब्दस्यव व्याख्यानस्य अवसरे शब्दकल्पद्रुमे अस्यव शब्दस्यद्वव पाठभेदव दत्तवस्तहा अपी च अब्च अपि च अई कार अस्य स्थानी एकारम कृत्वा के के यी इति शब्द अपि तत्र अपि दत्र अपि द्रिश्च्छंते you do not find the prayogas परन्तु शब्द कल्पत्रु में एतव द्वाव पाठ भेदव नोचे देतव द्वाव शब्दव इती कथंचित दत्तमस्ती कई के यी इती शब्द से या प्रक्रिया तस्यामे व प्रक्रियायाम किंचित परिवर्तनम निपातनम चकृत्वा कई कई तथा के केई So, what we have done? In one, we got rid of this एकार, so कई कई And in the second, instead of this एकार, we got an एकार, so के केई अनेन प्रकारेण एतव द्वाव शब्द अत्र दत्तव स्तह So, that takes care of the first few words कई केई कई के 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 केई तत्र अन्ते विद्यमानहा चतुर्थाहा शब्द हा के कई सहा अपी बहुत्र दृष्यते भरतस्य मातु हो एव दिर्देशा अत्म रामा इर्ने अस्ती भट्टिकाव्य अपी प्राक के कई तहा इति निर्देशा वर्तते अत्र अत्र विद्यमानहा ये चत्वारह शब्दाहा ये ते भ्यहा फर्स्ट कई केही तथाच लास्ट के कई इति द्वव शब्दव साहित्य प्राचुर्येन दृष्येते अन्यो द्वव शब्दव कई कई तथा के केई एतव द्वव शब्दव शब्दकल्पद्रुमे कई केई इति प्रतमस्य शब्दस्य पाठ भेदरूपेड निर्दिश्ट वस्तहा तयोहो प्रयोगहाद दृष्ये इते सर्वं उक्त्वा इदानिम युष्माकं पुस्तके अग्रे एते शाम चतुर्णाम पिशब्दानाम विस्तरेन व्युथपत्ति ही दत्था अस्ति So I just want to set the expectations right. The व्य॥थपत्ति of these words is complex. Sutras after sutras running in the prakriya परन्तु पुस्तके दत्तमस्ति अतह पश्यामहा तत्र प्रथमहा शब्दाहा कई के यी इती शब्दाहा So we will go in the same sequence. So प्रथमहा शब्दाहा कई के यी इती शब्दाहा तस्य व्य॥थपत्ति ही कथम भवती इती चेत Understand this carefully. के कय इती जनपदम जनपदम इत्युक्ते राज्यम देशहा Like मिधिला और पंचाल Like that. So के कय इती जनपदम तस्य जनपदस्य यहा राजा यहा स्वामी तस्य नाम आपी के कय इत्यवस्ति एताद्र्षम यत्र जनपदस्य नाम तथाच्य तस्य राध्यहा नाम समानम वर्तते तत्र तस्य राध्यहा अपत्यम इत्यस्मिन अर्थे जनपदस्ब्दाद क्षत्रियाद अन्य इति सूत्रेण अन्य इति प्रत्ययहा भवती So this particular sutram is reserved for special cases where the name of the king is identical to the name of the kingdom केकयस्य राजा केकयहा तस्य अपत्यम स्त्री इत्यत्र तस्य त्युक्ते राध्यस्य अपत्यम इति न राध्यहा अपत्यम केकयः प्लस अयं प्लस स्त्रीत्वे नीप तत्र सूत्रम किम जनपदस्ब्दा चत्रियाद अयं इति अर्यं आदिवृद्धी भवती तद्धितेश्वचामादेहे कैकय प्लस अ प्लस इ अस्मिन स्थले कैकय मित्रयु प्रलयानाम यादेरियहा इति सब्तमाध्याईसे तृतिये पादे विद्यमानम द्विद्यम सूत्रम अनेन, see the sutra itself has the word केकय अनेन सूत्रेन केकय इत्यस्मिन शब्दे विद्यमानह या इति वरनहा तस्य इय इति आदेशह भवती। So, या gets converted to या, this is the crucial step, कैकय इत्यस्माग कैक इय इति भवती। The full या is converted to full या and then you can do गुण and so on, the remaining प्रक्रया is not that important, कैके इति सिध्यति। So, what is important? This I, अस्य निर्मानम कथम, तद्धितेश्वचाम आदेहे इति आदेवृत्थिही। तद नंतरम दिस एकार, तस्य निर्मानम कथम, यकार अस्य स्थाने इय इति आदेशह भवती। तद नंतरम एकारहा, गुण एकादेशे कृते एकारहा, अतहा कैके इति सिध्यति। अनेल प्रकारेण अस्माकम आवल्याम विद्यमानहा प्रथमाहा शब्दहा कई केई इति सिध्यति। ततर अस्मिन एव संदर भे, शब्द कल्पद्रुमें, कै के इ इत्यस्यत एव प्रक्रियायाम, प्रुषोदरादीनी यथोपधिस्टम इत्यनेन, अस्य अईकारस्य एकारादेशह भवती। इति उक्तवा के के की इति शब्दहा दत्तहस्ति। So, let's go back to the previous screen. See this, कै के इ इत्यस्वाद, from this word, all that he says is प्रुषोदरादीनी यथोपधिस्टम इति अईकारस्य एकारहा, we get the third word, कै के इत्यस्मात, के के इति भवती। So, के डस्वाद बिकम कै, eventually के के इति सिथ्थ्यति। अयम शब्दहा पुनरे कवारम वदामी के वलम कोशेशो दत्तहस्ति प्रयोगे नदृष्षते, किमर्थम दत्तहस्ति नद्यायते, परंतु तादृषा दृष्ष्यते। अत्रविद्यमानः तृष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष के Can Украї स varies more, destructive के काति ए फ्यति स्धहति तेन क् की इथ सिद्यति नोचित के कई यमित्रय प्रलयानाम इति सुत्र स्रेच्व versão अनिक आरचि यति नभव它 यति जाय ते पदेवा सब्दकलपः रुम्य प्युक्तमस्थि के कय इत्यस्मात कई कय is the same प्रक्रिया, कई कय अत्र के कय मित्रयु प्रयानाम यादेर यहा इति य इत्यस्य अय आदेशा बाकु लकात नभवती कथंचे नभवती, there is no explanation. नभवती अताहा तत्र क इत्यवतिष्थती के इति नभवती अन्ते कई कई इति शब्धा सिध्यती. अन्येन पी के नचित प्रकारेन तत्र व्युत्पत्ति ही दत्तास्ती परतु भवताम पुस्त के सहविष्या नभर्तते अताहा इदानें तस्मिन विषये चर्चा अत्र अनेन प्रकारेन अत्र काई केई काई काई तथा केई केई the first three words let's go to the fourth word this is where the things become more complex, more interesting, whatever let's go back to a few slides to understand what I am talking so this केई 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 is done, this केई केई is done तत्र विद्यमान हा चतुर्थाःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःःः इत्यसमे नभिकारे, पुम्योगाद अख्यायाम इति किंचित सूत्रम वर्तते, अस्य सूत्रस्य कहा अर्थहा इदानिम स्पष्टी करो मी, and then we will look at the description, तत्रस्त्री प्रत्यय प्रकरने, सामान्य रूपेण, स्त्रीलिंगे शब्दानाम कथम निर्मानम भवती, तस्य प्रत अनेन प्रकारेण, तत्र भिन्नाह स्त्री प्रत्यय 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 प्रत्य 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 and explain this. इती वक्तु मिच्छा मश्यत कष्चनस्त्री प्रत्या हा भवेत। So, a female who herself is a potmaker, ताद्रशा निर्देशा कर्तु मिच्छते चेत कष्चनस्त्री प्रत्या हा भवेत। इती एकापध्धधि ही। परंतु तत्र अम्यापि काचित पध्धधि ही वर्तदे। कुम्भकारह अस्ती तस्या पत्नी। So, she herself might not be potmaker, but she is related to that कुम्भकार. So, तस्या पत्नी। नोचे तस्या पुत्री, तस्या स्नुषा। So, अनेना प्रकारेण। स्वयं कुम्भं नकरोती परंतु कुम्भकारेण सह संबंधा। Sammandha does not only mean pati patni sammandha, any kind of relationship. So, if you use the word कुम्भकारी, it can mean one of these two things. A lady who herself is a potmaker, or a lady who is related to a potmaker using some female relationship, daughter, wife and so on. एतादृषम यत्र संबंधस्य मिर्देशं कुरुत्वास्त्री प्रत्ययहा प्रयोक्तव्यास्ती, तत्र पुम्योगाद अख्यायामिति सुत्रम्पैजदे। पुम्योग मिन्स पुलिंग शब्देन सह योगा। कुम्भकारेन सह संबंधस्या इद्रिशा संबंधस्या कथंचि तभी भवितु मरहती, पितापुत्री संबंधस्या, पती-पत्नी संबंधस्या, and so on. So, पुलिंग वाचि शब्दात, तेन सह योगाहा, तेन सह संबंधस्या अस्मिन अर्थे विद्यमानस्या स्त्रीलिंग शब्दस्या निर्देशार्थम् नीश इति प्रत्यह भवती अत्तहा, केकया is the king. Understand, go back to the previous screen, the name of the king was केकया. So, केकया इत्यस्या पुत्री, so तेन सह संबंधस्या अर्थम् नीश प्रत्यह भवती. So, गोपेन सह संबंधस्या गोपी, तेन इव प्रकारेन केकयेन सह संबंधस्या केकयी. अता तत्व बोधिन्याम के मुच्चते, योगहा संबंधस्या. Whenever we say संबंध, the general idea is पति-पत्नी संबंध, but that's not required. सहाच इह दंपति भावह एवाइति न आग्रहा, किन्तु जन्य जनक भावह, the one giving birth and the one taking birth. जन्य जनक भावह, basically पिता-पुत्री और इवन माता-पुत्र-संबंधः अपिग्रुयते, संकोचे माना भावाद. संकोच means having a reduced meaning, having a reduced meaning of only पति-पत्नी and excluding other meanings like पिता-पुत्री and so on. There is no proof, there is no प्रमान for this. संकोचे माना भावाद अत्हा अत्र योगहा इति शब्देन कोपि सम्मंधा स्वीक्रियते चेद। के कयस्य दुहिता के कई इति शब्दहा सिध्यती भट्टि काव्ये अपी ताद्र्शह एवकी कई शब्दहा दक्तास्ती। इति अत्र तत्व बोधिन्याम निरदेशह वरतते परंतु बालमनोरमा कारेण अस्मिन संदर्भे किंचि भिन्न मुक्तमस्ती। बालमनोर। बालमनोरमा कारेण दस्दोपार fundamentalist. He says that this particular सूत्रम, पुम्योगा धंक्ययम, where we are talking about some kind of relationship, has to be patipatni relationship. No other relationship is allowed. अतहा बालमनोरमायाम की मुच्चते नच गोपस्य, so this particular example, गोपस्य स्त्री गोपी is okay, but नच गोपस्य माता, नच गोपस्य श्वश्रुहू, नच गोपस्य मातुलानी, other relationships are not allowed, नच गोपस्य माता, श्वश्रुहू, मातुलानी, वा गोपी इतिवाच्यम, किमर्थं, तत्र भाष्ये कष्चन निर्देशा वर्तते, अकुर्वती पापं भर्त्रु पृतान वदभद्धादीन यथा दभते, So, if the husband commits the paapa or whatever crime, the patni can be punished, but not mata or shvashru or matulani. So, that kind of yoga is only with the patni. अत्ः तत्र केवलं पत्न्याह एव निर्देशार्थं इदम सूत्रं प्रयोक्तव्यं अत्ः केकय सिद्धुहिता केकई इतिन भविदुमर्हद। तरही केकई शब्दहा कथं सिद्ध्यती इति चेत। He says it's very simple. शिद्गवरादिभ्यष्च इति किंचन सूत्रमस्ती शिद्गवरादिभ्यष्च इत्यस्मिन सूत्रे गवरादिगणह विद्यते गवरादिगणस्य शब्दे भ्यांगीश प्रत्ययह उक्ताहस्ती. So, words present in the Gauradigana Geta Nish, अतहा तत्र शिद Gauradibhyasya इत्यस्मिन सूत्रे निर्दिष्टहा यहा Gauradigana हा तत्र इव केकया शब्दस्य स्थापनम कृत्वा तस्मात शब्दाद नीश्प्रत्ये कृते केकयी इति शब्दहा अवश्यं भवितुम अरहती इति तत्र आशयहास्ति. अस्मिन संदर्भे भट्टि काव्ये अन्या अपिकाचित व्युत्पत्ति ही वर्थते तत्र केकयान जन्मभूमित्वेन आचश्टे, the one who treats the केकया kingdom as the birthplace. केकयाम जन्मभूमित्वेन आचश्टे, इति प्रकारेन तत्र केकया शब्दात, एका धीरगा प्रक्रिया भवती, ताम कृत्वा केकयी इति शब्दहा सिध्यती. So, this प्रक्रिया is presented on the screen, you are free to go through it in as much detail as you want. So, तत्र आदवुनिच प्रत्या है भवती, तदन अंतरम अचहा इति उनादी सूत्रियन इति प्रत्या है भवती, कथंचि तत्र केकयी इति शब्दहा, तत्र साधितहा पुवर्त दे. So, भट्टि काव्ये अपि निर्दिष्टहा स्ती. सुखेन रामहा प्राख केक यी तहा अत्र केक यी शब्दस्य इयमेव व्युत्पतिही तत्र दत्ता दृष्षते केक याना माचस्टे इति डिच तदंता अचहा इही तदनंतरम कृधिकारा दक्तिनहा So same things that I have mentioned, the Prakriya is given in the details तत करोती तदा चस्टे इति निच तदंतरम अचहा इही इति इ तदनंतरम कृधिकारा दक्तिनहा इति नीश अनीन प्रकारेन अत्र केक यी इति शब्दहा सिध्यती इति तत्र भट्टिकाव्ये निर्दिष्टमस्ती नोचे कई केई इति शब्दहा पिते न यथामया पूर्वं निर्दिष्टम जनपदाक्षत्रियाद अयां तदनंतरम केकय मित्रयू प्रदयानाम यादेह इहा इति इया आदेश अनीन प्रकारेन साधितह दृष्टे So to capture the whole summary out of the four words के कई इति शब्दहा तत्र प्रयुक्तह दृष्टे भट्टिकाव्ये तस्य व्याख्याने व्युथपत्ति ही दखता स्ती कई के यी इती शब्दहा तत्र प्रयुपत्था दृष्टे भट्टिकावे तस्य व्युत्पत्थी दत्ता अस्ति अतह एते चत्वारह शब्दाहा So this table basically captures the प्रक्रिया in summary तत्र ग्रीन कलर मध्ध्य यद निर्दिष्टमस्ति तस्य साहित्य प्रयोगाहा दृष्टमस्ति रेड कलर मध्य यद अस्ति तत्र प्रयोगाहा न दृष्टमस्ति परंतु शब्द कल्पद्रुमे व्युत्पत्थी ही तत्र प्रदर्शिता भर्टते अनेन प्रकारेन अस्मिन पाठे कई केई, कई कई, के केई, के कई, इत्ये देशाम, चतुरनाम, शब्दानाम, विस्तरेन वर्णनम, व्युत्पत्ती निर्देशहच कुरतासती छात्रे ही कस्य शब्द से प्रयोगहा करणी यहां इतिचेत शक्यम चेत यस्य व्युत्पत्य ही ज्ञायते इत्युक्ते कई केई इत्यसे वशब्द स्य प्रयोगाहा उचितत तरहस्ति अन्ययोहो द्वयोहो शब्दयोहो प्रयोगहा शक्यम चेत मास्तू कि मर्थम तत्र व्युत्पत्य ही अपी is not very clear or very obvious याथो पbadश्चम इती उक्त्वाकिन्चिद विद्पथवध तत्मस्त्य। इति तत्र्णे उक्तमस्ति अनेन प्रकारिन भवतां पुस्तके विद्यमानह अष्टा धशाधिकद्ध्विषततमह पाथा-समाथः। झाल झाल